उत्तर परदेश विच एक मुसलिम पुल्स वाले नू लंबी दाड़ी रखन लई सिस्पेंड करन दे तोलकी फर्मान सुना देते गए हन। यूपी पुल्स विपाग इस पिछे तै निमा दा हवाला दे रहे हैं। जदके सव इंस्पेक्टर इस तार अली दा कहन है कि 1994 में तुहीं खुली दाड़ी समेथ आपनी ड्यूटी न बौन दे आ रहे हन। अचानक नमी नेम कि में लागू कर देते गए हन। असल विच उत्तर परदेश दे बागपत विच एक मुसल्मान सब इंस्पेक्टर नों बिना इजाज़त दाड़ी रखन अदे अनुशासन हींता दे लई सिस्पेंड करन दे हुकम सुनाए गए हन। जिस्तो बाद सवाल उठ खड़े होई हन। माबले विच पुल्स दे अलावसरा दा कहन है कि उन्हाने कारवाई करून दे दैरे विच रहके कीती है उन्हों दा कहन है कि जेकर इस कारवाई दे खलाफ अदाल्त भी जानदा है तासी उस दे लई भी त्यार हाँ पर साव इंस्पेक्टर इंस्टार अलिदा केने कि उन्होंने पिछले साल नुमंबर विच ही दाडी रखन देले इजाज़त मंगी सी जो नहीं मिली उन्हाने केहे के जरूरत पेनते ओ अदालत भी जानगी बागपत दे थाना रसाला दे साव इंस्पेक्टर इंस्तार अली नू दाड़ी रखन दे ले सिस्पेंड कीते जान दी कारवाई थे कई लोका ने सोशल मीडिया दे सवाल चुके हन उनने यूपे पुलस दे तरम तो प्रेरित होके पाकपत करन दे इल्जाम भी लाए हन हाला के पुलस दे आला अफसरा ने इस तरह दे सारे इल्जामा नू खार्ज कारदे होए क्या है कि जो पी पुलस एक अनुशासित फोर्स है अधे बागपत जिले विच पुलस फोर्स दे कमंडिंग अफसर देता और ते अनुशासन दा पालन करना मेरी जिमेवारी है सब इंस्पेक्टर नू दाड़ी रखन देली नोटेस देता गया सी उरहने नोटेस नू नदर अंदाज कीता जिस तो बाद एक कारवाई कीती गई है उन्हानों सुस्पेंड कीता गया है सोशल मीडिया ते टिपनी कार दे होई कुछ लोका ने सवाल चुके हनके इंस्तार अड़ी नो मुसलमान होन दी वजा नाल निशाना बनाया गया है इंडियन अमेरिकन मुसलिम काउंसल ने में इस विशे ते ट्वीट कीता है पीम आर्बी नाल जुडे हिमाशू वालमीकी ने ट्वीट कर दया कहा कि उत्तर परदेश दे हर पुड़ स्थाने बिच मंदर बने मस्जिद चर्च गुर्दवारे क्यों नहीं पार्त देश सवदान नाल चालदा है मनू समरिती नाल नहीं इनना इर्जामा ते पुड़स दे आला अफसरादा कहना है कि जेकर कोई हिंदू पुड़स मुलाजम इस तरह दी अनुशासन हीड़ता करदा होवे ता उसते भी अजही कारवाई होंदी जो लोग इसनों तर्मिनाल जोड़के वेक रहे हन और गल्द कर रहे हन दिक्कत उना दे नजरिये बिच है पुड़स फोर्स बिच सिर्फ सिखानों ही दाड़ी रखन दी इजाज़त है पुड़स दे अलाफ सरादा कहना है कि जदो असी पुड़स दी नौकरीच आउंदे हां ता सब तो पहला बहुत चीजाना त्याक करना पेंदा है असी एक शश्चतर बढ़हां अनुशासन साधी पहली जिमेवारी है कोई भी पुड़स मलाजम जेकर अनुशासन हींता कर पुड़स दे अलाफ सरादा कहना है कि अनुशासन हींता दे लेई कि साविज स्पेक्टर दा निलंबन पुड़स दा अंदरुनी मामला है जो लोग सोशल मेडिया ते इस दी चर्चा कर रहे हन उननों निजमा दी जानकारी भी लेनी चाहिदी है पुड़स दे निजमा द योगी अधित्यानाद दे अगे हत जोड के गोड़ी टेक के बैठा है उनने लेकिया कि जेकर सर्वस निजम दाड़ी रखन दी इजाजत नहीं दिन दे तक किसे राजनितिक व्यक्ती दे अगे चुकन दी इजाजत भी नहीं दिन दे वास्तव विच ये उस्तों में बुर आपका IPS अफसर विभूती नरायन राय केंदे हन के एक इंस्पेक्टर दे स्पेंडर नू जबर दस्ती संपरदाइक रंग दिता जा रहा है इस सिध्य तौर्थे पुर्स अंशासन दा मामला है राय केंदे हन के मैं जदो IPS बनिया ता दो तिन वार मैंनू भी शेवना करंदेले दंड़त कीता गया मेरे ट्रेनर ने मैंनू राइफल सिर्थे उठाके दोड़ाया पुर्स से कंशासित बढ़ है पुर्स अधिक्षक ने बिलकुल सई कारवाई कीती है राय केंदे हन के जदो मैं पुर्स अधिक्षक सी तमसलाना दर्जन अवेदन आउंदे सन जिसे वचे दाड़ी रखन दी गुजारिश कीती गई होंदी सी कुछ वक्त देले इजाज़त देने ती जानदी है मैं पूरी तस्दीक करके ही इजाज़त देनदा सी इस परकर्ण नो संपर दागता नो लेके हो रही बैस दे राय केंदे हन के हर पुर्स मुराजम जो पुर्स दी नौकरी विच आउंदा है वो जानदा है कि उसनों रोज शेव करना होवेगा इस परकर्ण नो यवरदस्ती तार्मिक रंग देता जारे है अजहा करके लोक उ दाड़ी रखन दी वजा नाल मैंनू इस तरहां दंड़त किता जावेगा मैंनू अपने तरमदा पालन करन दा अधकार है और केंदे हन के मैं 25 साल तो पुर्स सिवा बिच हां इस दो रान मेरे कार्ज काल दी जांच कर लई जावे मैं पूरी इमान दारी नाल अपनी नौक अधकार यहनों गोजारिश करांगा इजाज़त नहीं मिली ता अधाल्त भी जामांगा आपने तरमदा पालन करना मेरा सवधानिक हक है कि इस तार अली जेकर दाड़ी रखन दी इजाज़त मंगेगा तर उनों मिलेगी इस सवाल दे पुर्स दे आलावस्तरा दा कहना है कि हुणता उसनों नलंबत कर दिता जा चुका है और जान दे हन के पुर्स बल्च रेंदे हुए और दाड़ी नहीं रख सकता सवाल यह भी उठ रहे हन कि की एक पुर्स मुलाजम पुर्स फोर्स विच रेंदे हुए आपने तरमदा पालन नहीं कर सकता झाँ झाँ झाँ